अलू अरजुन के पुश्पादा रूल 15 अगस 2024 को रिलीज होई थी, मगर इसी दिन रोहिट शेटे की सिंगव अगेन भी सिनेमा घरों में लगी थी, ऐसे में ये अंदेशा लगाया जा रहा था कि दोनों में से कोई फिल्म जरूर पीचे हटेगी, क्योंकि क्लैश से दोनों फिल्मों का नुकसान होगा, खबरे चले कि पुश्पाटू के मेकर्स अपने फिल्म आगे किसकाएंगे, मगर आज सारा कन्फ्यूजन दूर हो गया, तो प्यालूर जुन के फिल्म के मेकर्स ने ये कंफर्म कर दिया है कि उनके फिल्म 15 अगस्ट को ही आएगी, ऐसे में प 2023 में ऐसी दो क्लैश हुए, गदटू और एमजी टू, एक ही दिन रिलीज हुई, दोनों ने ठीक ठाक कमाई की, इसके बाद एनिमल और सैम बहादूर का फेस ओफ हुआ, एनिमल ने थोड़ी तीजी की, सैम बहादूर धीरे दीरे 100 करोड के पार पहुची, अगर इनका क्ल सिंगम पॉपलर फैंचाइजी है, मगर उसके अगले पार्ट का इंतजार पुषपा 2 जितनी बेसबरी से नहीं किया जा रहा है, उसके मुखे वज़ा ये है कि पुषपा पैन इंडिया फिल्म थी, जबकि सिंगम सिर्फ हिंदी में आएगी, इसलिए समझदारी भरा फैस अरजुन कपूर में रोल में है, महीं अक्षे कुमार उन्वी सिंग, एक्स्टेंडड केमियो रोल में नजर आ सकते हैं, स्टार पावर के लिहाज से सिंगम 3 बड़ी पिक्चर है, मगर पुषपा 2 का बस बाहु बली के बस के बराबर है, सूतर ने बताया कि अजे देवग इस लड़की की कहानी है, जो मजदूर से चंदन की लकडी का स्मगलर बन जाता है, दूसरे पार्ट में ये दिखाया जाएगा कि कैसे वो इस धंदे में अपना वर्चस्व कायम करता है, मगर कैच ये है कि इस बार उसके पीछे एक पुलिस वाला लगा है, जो किसी भी हाल में पुश्पा राज को रोकना चाहता है, पुश्पा 2 में अलो औरजिन के साथ अश्मिकमंदा ना फाहत फासल जैसे एक्टर्स ने काम किया है, इस फिल्म को सू कुमार ने डायेक्ट किया है, जो कि 15 अगर्स को सिनिमा घरों में रिलीस होगी, वरहार आपका इस पूरी अगर्स के खबर पर क्या कहना है, कॉमें सेक्चिन में अपनी राये हमें जरूर रहे हैं